हजरत अब्बास उन पर शांति हो जिन्हें हजरत अब्बास इबन अली के नाम से भी जाना जाता है 680 इस्वी में कर्बला की दुखत घटनाओं में प्रमुख व्यक्तियों में से एक थे वह हजरत इमाम हुसैन उन पर शांति के सौतेले भाई थे जो इसलाम के पैगंबर उन पर शांति हो के पोते थे आशूरा के दिन जब इमाम हुसैन और उनके समर्थकों के एक छोटे समुह को यजीद की सेना ने घेर लिया तो पानी दुरलब हो गया हजरत अबास जो अपनी बहादुरी और वफादारी के लिए जाने जाते हैं ने इमाम हुसैन आईस से अपने शिवर में प्यासे बच्चों और महिलाओं के लिए पानी लाने के लिए फरात नदी तक जाने की अनुमती मागी हजरत अबास ने पानी की खाल हाथ मिली और दुश्मनों से लड़ते हुए नदी तक पहुँच गए हलांकि जब वे पानी भर रहे थे यजीद की सेना की एक बड़ी टुपडी ने उन पर घात लगा कर हमला कर दिया हजरत अबास ने उनका पहादुरी से मकाबला किया लेकिन संख्या में कम होने के कारण उनका दाहिना हाथ कट गया निडर और द्रड़ निश्चे हजरत अबास अपने वामपंधी तल से लड़ते रहे अंत में उसके सिर पर जोरदार प्रहार हुआ जिससे भाग खोड़े से गिर पड़ जमीन पर पड़े पड़े उनके शरीर को यजीद की सेना के खोड़ों ने बेरहमी से कुचल दिया था हजरत अबास की शहादत इमाम हुसेन और पूरे मुस्लिम उमा के लिए एक बड़ी खशती है उन्होंने न्याय और सत्य के महान उद्देश्चे के लिए अपने जीवन का बलिदान देकर अटूट निश्था और निस्वार्थता का उदाहरन प्रस्तुत किया कर्बला में हजरत अबास की घटना पर मुहर्रम के महीने में विशेशकर आशूरा के दिप दुनिया भर के शिया मुसल्मानों द्वारा कहरा शोग मनाए जाता है यह इसलाम की रक्षा और उत्पीडन के खिलाफ संघर्ष के लिए किये गए बलिदानों की याद दिलाता है